Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं।
यहाँ जो हम बात बता रहे हैं और जो चल रही है, क्योंकि आज एनआरआई का दिन भी है, ये जो पूरा का पूरा कार्यक्रम चल रहा है, इस पूरे के पूरे कार्यक्रम में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप ये पाओगे कि हम यहाँ आजकल गोल्डन रूल्स की बात कर रहे हैं। और गोल्डन रूल्स में यानी जो सुनहरे जो नियम है, उनमें जो नियम चल रहा है वो आज है पांचवा नियम। यानी कि हमारे जो नियम है वो चार पहले बताए जा चुके हैं और पांचवा आज है। ये जो पांचवा नियम है, गोल्डन नियम है हमारा, वो है पद, प्रतिष्ठा, मंच और माला। यानी कि ये जो चार चीज हैं, ये चार चीज कभी नहीं आएंगी। हमारा जो पहला गोल्डन नियम है वो है केवल समण, यानी कि समण ही इसमें आएंगे। जो हमारा ये संघ है, इसके अलावा कोई भी व्यक्ति यहाँ कभी नहीं आ सकता है, यानी सिर्फ समण की एलिजिबिलिटी है। और दूसरा गोल्डन रूल्स है हमारा, चंदा कभी नहीं, यानी समण संघ पब्लिक से कभी भी चंदा नहीं लेगा। ये पहले एक्सप्लेन हो चुका है, बताया जा चुका है, इसकी वीडियो आ चुकी है। तीसरा हमारा जो गोल्डन रूल है, सुनहरा नियम है, वो है जाति अभ्यास कभी नहीं। यानी समण संघ में कभी भी कोई भी व्यक्ति जो संघी है वो जाति का प्रैक्टिस नहीं करेगा, जाति का अभ्यास नहीं करेगा, जाति की बात नहीं करेगा, जाति का जिक्र नहीं करेगा, क्योंकि जाति पुराने समण संघ में थी ही नहीं, उस समय जाति होती नहीं थी। सम्राट ashok के समय भी कहीं जाति नहीं थी। और ये जो हमारा संघ जो टूटा है 405 साल पहले, उससे पहले जो जितना भी साहित्य है उसमें कहीं जाति नहीं है। ये काल्पनिक किताब जब से आई है 400-500 साल से, तब से जाति का ये जो सिस्टम है ये बना है, क्योंकि संघ टूटा है तो छोटे-छोटे टुकड़ों ने जाति में बट गए हैं। पांचवा नियम आज एक्सप्लेन करेंगे। जो चौथा नियम है हमारा इसमें है केवल संघवाद। संघवाद का मतलब है कि यहाँ हम व्यक्तिवाद, नेतावाद, प्रधानवाद या संगठनवाद या कोई और वाद ऐसा जो संघवाद से इतर हो या अलग हो, उसको हम नहीं मानेंगे। पांचवा आज एक्सप्लेन करेंगे पद, प्रतिष्ठा, मंच और माला कभी नहीं। और छठा नियम है हमारा समण संघ का कभी भी पंजीकरण नहीं होगा, ना पहले कभी हुआ है और ना ही कभी होगा। सातवां नियम है संघादि से सबसे ऊपर, यानी जो संघ के आदेश हैं, जो संघ मिलके आदेश देगा, जो ऑर्डर पास करेगा, वो हर एक व्यक्ति को मान्य होंगे जो संघी है और वो सबसे ऊपर है, उनसे कोई समझौता नहीं है।
आठवां नियम है, संघ राजनीति में कभी नहीं जाएगा, यानी कि संघ राजनीति में कभी नहीं जाते हैं, ना ही संघ को कोई राजनीति से मतलब है। संघ के लोग अगर चाहें तो अपनी प्राइमरी जो उनकी एक्टिव मेंबरशिप है उसको छोड़कर वो जा सकते हैं, पर उनकी नॉर्मल मेंबरशिप इसमें एज ए संघ के रूप में रहती है। और नौवां नियम है, संघ घातक की वापसी संघ में कभी नहीं, यानी इस संघ में और पहले से जो चला संघ आ रहा है बुद्ध से पहले तक का, उसमें नियम है कि जो संघ घात करेगा उसकी संघ में वापसी कभी नहीं होती। और दसवां नियम है कि जो नौ ऊपर के विनय हैं ये संघ का आधार है, यानी नौ नियम, ये ना कभी बदले जाएंगे, ना कभी खत्म किए जाएंगे और ना कभी अमान्य होंगे। इसमें जो पांचवा नियम है, ये पांचवा नियम पद प्रतिष्ठा मंच माला कभी नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट नियम इसलिए है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति संघवाद के अलावा कोई प्रैक्टिस करता है, नाम तो लेता है कि हम संघी हैं, हम संघवादी हैं और हम संघवाद में यकीन करते हैं और हमारा संघ है, और काम वो करता है जो व्यक्तिवाद के हैं, नेतावाद के हैं, प्रधानवाद के हैं, जनरल सेक्रेटरीवाद के हैं, जो एक एकलवाद के हैं और उनकी अभ्यास करता है, तो वो संघी नहीं है। जो पद होता है, पद यानी पोस्ट, जो पद होता है वो हमेशा जो लोग संघ में नहीं होते वो बांटते हैं आपस में। यानी आप कह सकते हैं कि संगठन वाले लोगों में पद होता है, जो सरकारी दफ्तर है उनमें पद होता है, जहां कहीं राजा या उसका प्रधान या कहीं कोई राजा का कोई हायरार्की है, जो राजा का सिस्टम है उसमें पद होता है। या आप कह सकते हैं कि जहां व्यक्तिवाद होता है, व्यक्ति अपने आप को ऊपर रखता है, सुप्रीम होता है, बड़ा रखता है, वहां वो पद रखता है। तो जब भी पद आएगा, <coughs> पद के साथ में एक तो जिम्मेदारी आती है और <coughs> जिम्मेदारी के साथ में एक अभिमान भी आता है। पद का मतलब होता है कि आपको जो पोजीशन दी है, आपसे ऊपर कुछ लोग हो सकते हैं और आपसे नीचे कुछ पद हो सकते हैं। तो इसमें ऊपर नीचे सिस्टम आ जाता है, यानी कुछ ऊपर होंगे कुछ नीचे होंगे, यानी कुछ बड़े होंगे कुछ छोटे होंगे, कुछ के अधिकार ज्यादा होंगे कुछ के अधिकार कम होंगे। तो छोटे बड़े का, ऊंच नीच का, ज्यादा का और छोटे अधिकार का एक भेद आ जाता है। ये भेद डिस्क्रिमिनेशन पैदा करता है, भेदभाव पैदा करता है और आदमी को एक दूसरे की निगाह में चढ़ाता है और उतारता है। इससे अभिमान पैदा होता है, इससे ईगो बढ़ जाती है, इससे एक मनोवैज्ञानिक रूप से दूसरे को दबाने की या खुद के दबने का एहसास आना शुरू हो जाता है।
तो इससे इक्विलिब्रियम नहीं रहता, यानी कि इससे एकता नहीं रहती, इक्विनिमिटी नहीं रहती इससे। जब इससे समानता नहीं रहती, एकता नहीं रहती, समता नहीं रहती है, तो फिर संघवाद खत्म हो जाता है, फिर वो संघवाद की जगह संगठनवाद आ जाता है। इसलिए संघ में कभी भी पद नहीं हो सकता, क्योंकि पद हमेशा छोटा बड़ा करता है, ऊंच नीच करता है। पद की आवश्यकता यहाँ कभी पहले ना संघ में थी और ना ही कभी संघों के अंदर पद रहते हैं। दूसरा आता है प्रतिष्ठा। प्रतिष्ठा का मतलब है कि संघ के अंदर किसी को प्रतिस्थापित किया, यानी उसको ऊंचा किया या उसको नीचा किया, उसका सम्मान किया या उसका अपमान किया। आप अगर किसी को विशिष्ट अतिथि, स्पेशल अतिथि, मुख्य अतिथि या सह मुख्य अतिथि या कोई भी अगर ऐसा स्थान देते हैं जो साधारण संघियों से इतर है, अलग है, या उसको नीचे वाला स्थान देते हैं जो साधारण संघियों से नीचे है, तो वो आपको छोटे और बड़े का भेद पैदा कर देगा। इसलिए संघ में कोई कितना काम करे, सभी व्यक्तियों की अलग-अलग खासियत होती है। कोई व्यक्ति बोलने में अच्छा हो सकता है, कोई समझाने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ लोगों को जोड़ने में, स्पोक बनाने में अच्छा हो सकता है, कोई लिखने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ पोस्ट बनाने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ मैनेजमेंट जो खाना वगैरह है उसको लगाने में, करने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ जूतों को लाइन में लगाने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ गेट पर खड़े होकर गेट की व्यवस्था देखने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ लोगों को पानी पिलाने में अच्छा हो सकता है, कोई यहाँ सबका हिसाब किताब दिखने में अच्छा हो सकता है, कोई लोगों को सही रूप, रूप से काम कराने में अच्छा हो सकता है, कोई प्रोफेशनल हो सकता है जो एक दूसरे की मदद करे, कोई डॉक्टर हो सकता है जो मरीजों को ठीक करे, कोई इंजीनियर हो सकता है जो लोगों की मदद करे, कोई अफसर हो सकता है। काम यहाँ किसी का कुछ भी हो सकता है, जो काम वो जानता है वही काम देता है और संघ उसको वही काम देता है। पर काम अलग बात है, काम के आधार पर छोटा बड़ा नहीं हो सकता। छोटा बड़े का यहाँ जिक्र भी नहीं हो सकता, क्योंकि अगर काम के आधार पर छोटा बड़ा हो गया या उसको ये कहने लगे कि ये तो ज्यादा बड़ा काम करता है या ये बुद्धिजीवी है, ज्यादा पढ़ा लिखा है, या ये लेबर है, ये बिछाने का काम करता है, या ये कुर्सियां हटाता है, तो ये जो कल्चर आती है ये कल्चर डिफरेंस पैदा करती है। ये वीवीआईपी और वीआईपी कल्चर में आ जाती है, ये मुख्य लोगों में कल्चर आ जाती है, फिर उसका डिवीजन हो जाता है और जब डिवीजन हो जाता है तो वहां काम नहीं होता, फिर वहां लोग एक दूसरे को प्रताड़ित करते हैं। जिसका आप सम्मान कर दोगे तो क्या इसका मतलब बाकी लोगों का अपमान हो गया? क्योंकि कुछ लोगों का आपने सम्मान किया, उनको प्रतिष्ठापित किया, प्रतिष्ठा उनकी की, उनका सम्मान करके उनको चारों तरफ आपने कहा, तो बाकी लोगों ने क्या काम नहीं किया? संघ में तो सभी काम करते हैं, कोई कम करता है, कोई ज्यादा करता है, पर संघ किसी के काम को किसी के सामने छोटा बड़ा करके पेश नहीं कर सकता। जो काम जो कर रहा है वो कर रहा है, संघ की निगाह में रहता है कि कौन ज़्यादा काम करता है तो उसको और ज़्यादा काम दिए जाते हैं। जो काम नहीं करता, कामचोर होता है, संघ उसको पहचानता है, पर कहता नहीं है कि ये जो ऊंच नीच का वाला मामला है या कुछ ऐसा है। यहाँ जो काम करता है वो स्वतः ही ऊपर संघ उसको रिकॉग्नाइज कर लेता है, चला जाता है, क्योंकि काम यहाँ पहचान है। पर काम के आधार पर कभी भी छोटा बड़ा किसी को नहीं कहा सकता कि तू लिखाई पढ़ाई का काम करता है तो तेरा काम अच्छा है और कोई आदमी अगर कुर्सी बिछाने का काम करता है तो उसका काम गंदा है। ये डिफरेंस यहाँ किसी भी हालत में नहीं आता, इसलिए यहाँ प्रतिस्थापित नहीं किया जाता, यहाँ किसी को प्रतिष्ठा नहीं दी जाती, यहाँ किसी भी हालत में किसी को स्पेशल नहीं कहा जाता। अगर स्पेशल किसी को कह देंगे तो बाकी लोग ऑर्डिनरी हो जाएँगे, तो संघ खत्म हो जाता है। तीसरा यहाँ है माला, मंच और माला। मंच यहाँ कभी नहीं लगेगा, क्योंकि मंच जहाँ लगता है वहाँ ऊंचाई पर लगता है मंच हमेशा। कुछ लोग ऊँचे पर बैठते हैं। मंच का मतलब है कि कुछ लोग बाकी लोगों से विशिष्ट हैं, स्पेशल हैं, मुख्य हैं, कुछ ज़्यादा तरह के उनके अंदर कुछ चीज़ है, इसलिए उनको ऊपर बैठाया गया है। और जब वो ऊपर बैठते हैं तो ऊपर बैठते ही उनके अंदर एक ईगो और एक अहम और एक गुरूर सा आ जाता है। आपने अगर ध्यान दिया हो तो ये जो मंच सिस्टम है, ये जो ऊपर बैठने का सिस्टम है, ये सिस्टम सारा का सारा उन लोगों का सिस्टम है जिनके संगठन चलते हैं, जिनमें राजा चलता है, जिनमें व्यक्तिवाद है, क्योंकि राजा हमेशा आपने ऊपर बैठा हुआ देखा होगा कुर्सी पे, उसके मंत्री उसी हिसाब से नीचे नीचे बैठते हैं। तो ये जो ऊपर बैठने का सिस्टम है ये ऊंच नीच पैदा करता है। और जो व्यक्ति जितने ऊपर बैठ जाते हैं वो नीचे वालों को सिर्फ़ ये मानते हैं कि इनको सिखाना है और हम सिखाने वाले हैं। एक अहम और एक ईगो ऊपर बैठते ही आ जाता है, चाहे उस बंदे को कह कह गए भी ना पता हो, चाहे नीचे बैठने वाले बहुत बड़े बड़े जानकार और विद्वान हों, और जैसे ही किसी को ऊपर की पोजीशन मिलती है मंच पे, उसका दिमाग घूम जाता है, उसका दिमाग खराब हो जाता है और वो ऐसा तन जाता है जैसे मुर्दा अकड़ जाता है ठंड में, ऐसे अकड़ा अकड़ के वो बैठता है। इसलिए मंच कभी नहीं लगता संघों के अंदर, क्योंकि व्यक्ति बराबर होते हैं और सारे अच्छे होते हैं और जानकारी का जो लेवल है वो धीरे धीरे लोगों का बढ़ता रहता है। इसलिए एक पॉइंट पर आके सब लगभग वैसे जानकार हो जाते हैं, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या ना हो, चाहे किसी के पास डिग्री हो या ना हो, चाहे चाहे कोई बहुत बड़ा ज्ञानी हो या कोई कम हो, मगर जो <coughs> जो सहज ज्ञान है वो सहज ज्ञान लगभग सबको मिल जाता है, जिसका समण संघ में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और जो सबसे ज़्यादा जाना जाता है सहज ज्ञान। यहाँ डिग्रियों के ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती संघ के अंदर। जो नेचुरल ज्ञान है, जो सहज ज्ञान है, जो प्राकृतिक ज्ञान है, उसकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसलिए यहाँ कभी भी मंच नहीं लगेगा और ना ही संघ के अंदर कभी पहले कभी मंच लगे हैं, क्योंकि मंच भेदभाव पैदा करता है, छोटा बड़ा पैदा करता है, व्यक्तियों को बांट देता है। मंच वाले व्यक्ति अलग हो जाते हैं और नीचे बैठने वाले अलग हो जाते हैं। और जब वो कार्यक्रम खत्म होता है तब भी वो मंच वाले लोग जो होते हैं वो अकड़ के चलते हैं।
वो ऐसे अकड़ के चलते हैं उस भीड़ में, चाहे घर पे उनकी बिल्कुल दुर्दशा होती हो और उनको हालत खराब हो, मोहल्ले में कोई पूछता ना हो, पर उस समय वो बड़े तने रहते हैं। इससे बहुत ज़्यादा नुकसान सोसाइटी को हुए हैं और इतने ज़्यादा नुकसान हुए हैं सोसाइटी को कि हमारे जो अधिकार है वो गर्त में जा चुके हैं। इसलिए संघ के अंदर मंच ना पहले थी और ना अब है, ना मंच कभी लगेगा। सारे लोग नीचे ही बैठेंगे, बराबर बैठेंगे और जिसको जो कहना है वो कहेंगे। एक संघ आसन ज़रूर होता है। संघ आसन का मतलब है कि जहाँ पर संघ को कोई बात कहनी हो और कोई व्यक्ति वहाँ जाकर बैठकर बात करे, वो संघ आसन जो संघ का आसन होता है, यानी संघ का जो बैठने का स्थान होता है, पहले एक चबूतरा सा होता था, उसके बाद आजकल कुर्सियाँ होती हैं या कोई स्टूल हो सकता है, थोड़ा ऊँचा हो सकता है, दो फुट का, एक फुट का, तीन फुट का, उसको संघ का आसन बोलते हैं। यानी जब संघ का संबोधन करेगा तो सारा संघ उसकी तरफ़ देखेगा तो वो आसन बीच में पड़ा रहता है, उस पर बैठे, उस पर बात करे, उस पर बोले, और जब वो बोल के अपना संबोधन करके जाए तो नीचे जाके बैठ जाए, जिसको दूसरा आना हो फिर वो संघ आसन पे बैठे। तो संघ आसन को ही बाद में सिंह आसन कहने लगे, क्योंकि सम्राट अशोक के चार शेर थे और वो शेर बना दिए तो उसको सिंह आसन कहने लगे। सिंह आसन कोई नहीं होता, शेर का ऊपर कोई नहीं बैठता, तो संघ आसन होता है। संघ आसन की जो परंपरा है वो संघ को संबोधित करने के लिए आसन की परंपरा है, जो थोड़ा ऊँचा होता है, कहीं छह इंच, कहीं एक फुट, कहीं दो फुट, उसको बनाया जा सकता है। और वो परंपरा जो हमारी चंदौसी की मीटिंग थी वहाँ से संघ आसन की पूरी पूरी आरंभ हो गई है। और जो चौथा चीज़ है वो है हमारी माला। माला का जो कल्चर है वो कल्चर हमारा नहीं है। माला जो हमारी जो माता बहनें थी वो श्रृंगार के रूप में अपने गले में या अपने बालों में डाला करती थी, सफ़ेद फूलों की बना के, क्योंकि पहले जो स्त्रियाँ थीं उनके श्रृंगार के लिए नेचुरल चीज़ें हुआ करती थी। फूलों का गजरा लगा लिया, सर में बाँध लिया या माला पहन ली, क्योंकि पहले कपड़ा सबके पास आदमी नर हो या नारी हो सबकी धोती ही होती थी, यानी महिला भी धोती पहनती थी और आदमी भी धोती या अंगोछा पहनते थे, जो उनकी आधी धोती या पूरी धोती होती थी, और ऊपर का बदन आदमियों का नंगा रहता था, जबकि औरतें कपड़ा लपेट कर रखती थी। तो श्रृंगार का सबसे बढ़िया साधन माला होती थी। वो माला बनाती थी जंगलों में फूलों की, वहीं से डंडी तोड़ती थी, वहीं से घास तोड़ती थी, उसी से माला बनाती थी और गले में डाल लेती थी और उनका श्रृंगार हो जाता था। पर नरों का जो माला डालने का जो सिस्टम है वो सिस्टम हमारा नहीं है, वो सिस्टम उन लोगों का है जो व्यक्ति को प्रधान और व्यक्ति को प्रमुख बनाकर पेश करते हैं। और भीड़ में ये बात पता चले कि कौन व्यक्ति प्रमुख है और कौन किसको प्रधान बनाया है, किसको नेता बनाया है, इसलिए उसको फूलों से सजा सजा के लेके आते हैं ताकि किसी को पूछना ना पड़े और वो समझ जाए कि ये व्यक्ति प्रधान है और ये व्यक्ति व्यक्तिवाद में ऊपर है। इसलिए संघ में कभी भी माला डालने का चलन या माला का ज़िक्र या माला का कोई बात मिलती नहीं।
बुद्ध की स्टैचू पे कोई माला, बुद्ध के गले में कोई माला नहीं मिलती, क्योंकि अगर मालाएँ का इतना प्रावधान हमारे यहाँ होता तो सबसे ज़्यादा मालाएँ बुद्ध के गले में पाई जाती, पर बुद्ध के गले में एक माला नहीं मिलती, ना किसी फ़ोटो में, ना किसी चित्र में, ना कहीं, और बुद्ध ने कहीं कोई माला के लिए कहा भी नहीं। एक जो पुफ बग्गो है, उसमें एक एक कहानी आती है जिसमें एक फूल तोड़ने वाला, फूल बेचने वाला एक बार वो सारा सारा फूल जितना भी होता है वो बुद्ध के भिक्खु और बुद्ध के आगे समर्पित कर देता है, ढेर लगा देता है, जबकि वो राजा को लेके जाने वाला होता है। और जब राजा को ये बात पता चलती है कि इसने आज सारे फूल मेरे जो मेरे घर आने थे वो बुद्ध के चरणों में और बुद्ध के भिक्खु संघ के चरणों में डाल दिए हैं, तो राजा उसको बड़ी शाबाशी दे देता है और उस दिन उसको दुगना दाम देता है। ऐसी एक कहानी आती है। तो उससे पता चलता है कि फूल जो डाले थे वो बुद्ध के और बुद्ध के अनुयायी जो जितने भिक्खु थे उनके चरणों में डाले थे, कहीं कोई माला उनके गले में नहीं पड़ी। तो माला जो होती है वो व्यक्तिवाद का प्रतीक होती है। ये बीमारी इस कदर हमारे समाज में है कि लोग अपने पैसों की माला खरीद के अपनी गाड़ी में डाल लेते हैं। फ़ोन करके कहते हैं कि नेताजी के गले में कम से कम तीस मालाएँ होनी चाहिए। नेताजी के गले में जितनी ज़्यादा माला होती हैं, नेताजी उतने बड़े नेता होते हैं, उतने बड़े वो पदाधिकारी होते हैं, उतने बड़े वो प्रेसिडेंट होते हैं, और वो माला नहीं उतारते जब तक जब तक वो अपनी गाड़ी में वापस ना जाएँ। और माला उतार कर वो गाड़ी में आगे सजा देते हैं, पीछे सजा सजाते हैं, ताकि गाड़ी जहाँ तक जाए वहाँ तक लोगों को पता चले कि हमारा नेता कितना बड़ा है। देखो उसकी फूलों से गाड़ियाँ भरी पड़ी हैं। कुछ डैशबोर्ड पर डाल देते हैं, कुछ टांग देते हैं। और माला अगर नहीं हो कहीं या बेकार माला हो तो नेताजी डांटते हैं कि तुम कैसा स्वागत करते हो, माला लेके नहीं आए। तो ये सब होता है और ये सारा सिस्टम मालाओं का लगातार चलता रहता है व्यक्ति को प्रधान बनाने के लिए। इसमें पैसा भी जाया होता है और इससे कुछ मिलता भी नहीं है सिवाय व्यक्तिवाद के, और कुछ नहीं मिलता। इसलिए पहले भी संघ के अंदर कभी माला नहीं हुई और अभी भी संघ के अंदर कोई माला सत्कार या माला नहीं होगा, क्योंकि व्यक्ति का जो सम्मान होता है वो उसके कार्य से होता है, जो लोग उसको याद रखते हैं और जो बाद में व्यक्ति की शक्ल भूल जाते हैं, व्यक्ति का पहनावा भूल जाते हैं, व्यक्ति की सारी बात भूल जाते हैं, सिर्फ एक उसका कर्म याद रहता है, उसका काम याद रहता है। आज के समय तो फोटो है, वीडियो है, इसलिए लोगों की शक्ल, उनका चाल चलन याद रहता है। आज के समय तो मीडिया है, पर आप उस समय का सोचें जब बुद्ध जैसे व्यक्ति 45 साल तक लगातार नंगे पैर दौड़कर और लोगों को सिखाते थे, पढ़ाते थे और एक क्रांति उन्होंने खड़ी कर दी। बुद्ध का चेहरा किसी को याद नहीं, क्योंकि जो चेहरे बने हैं वो बाद में काल्पनिक हैं और झूठे बने हैं। बुद्ध एक्चुअल काले थे, गोरे थे, छोटे थे, नाटे थे, किसी को पता नहीं कैसे थे, पर बुद्ध का कम याद है, कर्म याद है कि बुद्ध ने कितना बड़ा काम किया कि पूरी दुनिया उनको विश्वगुरु मानती है। वैसे ही मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मोहम्मद साहब हैं, जो मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं, उन्होंने इतना काम किया, उनके बाद के अनुयायियों ने उनकी सब चीज खत्म कर दी।
इसलिए उनका फ़ोटो नहीं बनाते क्योंकि फ़ोटो से व्यक्तिवाद आ जाता है और काम पीछे रह जाता है। इसलिए मोहम्मद साहब ने जो काम किया है, सिर्फ़ वो काम गिना जाता है, उनका चेहरा मोहरा या उनकी चीज़ें सारी सारी खत्म कर दी गई ताकि लोग व्यक्तिवाद में या पूजावाद में ना आ जाए। इसलिए जितने भी लोग हैं संघ के अंदर जो पुराने हुए हैं और जो अब तक हुए हैं और जो आगे भी होंगे, उनका कहीं चेहरा वेहरा नहीं नपेगा। कोई अगर ये सोचता हो कि जी मैंने बहुत बढ़िया संगति कराई, मैंने इतनी मेहनत की, मैंने ये की, तो उस व्यक्तिवाद से निकल आओ भाई। यहाँ व्यक्तिवाद की जगह नहीं है। ये बात समझी जा सकती है कि आप सत्तर साल से, पचास साल से, साठ साल से ये सब ड्रामा देखते आ रहे हैं, इसलिए आपको लगता है कि हमारा नाम होना चाहिए, लोग हमारा नाम जाने, हमारा लोग चेहरा जाने, लोग हमारी स्तुति करें, लोग हमें देखें, लोग हमारी वाह वाह करें, ये सब बेकार की चीज़ है। संघ के अंदर ये नहीं होता, संघ ये संगठनों में होता है। संगठनों में तो पोस्टरबाजी, फो, फोटोबाजी और क्या बोलते नाम की बाजी आपने देखा होगा, जगह जगह राजनीतिक पार्टियों में लोग अपने फ़ोटो के साथ फ़ोटो लगा के खूब घूम घूमते हैं, पर संघ के अंदर नहीं होता। संघ के अंदर अगर किसी का फ़ोटो जा रहा है तो जाए, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, और किसी का नहीं जा रहा है तो ना जाए, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि संघ में तो घोलना होता है अपने आप को। आपको अपना पूरा जीवन संघ में घोलना होगा। जैसे पानी के अंदर एक चम्मच चीनी घुल जाती है उसका पता नहीं चलता, वैसे आपको अपना जीवन संघ के अंदर घोलना होगा। अगर आप अपना जीवन संघ के अंदर घोलने को तैयार हैं और इसके बदले कुछ ना लेने को तैयार हैं, तो सफलता आपके संघ के दरवाजे पर है। और अगर आप ये सोचते हैं कि मेरा यहाँ मान हो, सम्मान हो, मंच हो, माला हो, नाम हो, पोजीशन हो, मैंने इतना काम किया, मेरी स्तुति हो, मेरा नाम नहीं लिया, मेरा काम नहीं लिया, मेरी बात नहीं की, या इन्होंने तो मेरे काम को देखा नहीं, मुझे पूछा नहीं, या यहाँ तो दस बीस लोग हैं जो जिनके चेहरे हमारा आया नहीं, ये ये नहीं आया, वो नहीं आया, तो आप कितनी भी मेहनत कर लेना, परिणाम नहीं आने वाले। परिणाम इसलिए नहीं आने वाले हैं क्योंकि संघ की ये शर्त होती है कि जो संघ में अपने आप को घोलेगा और विलय करेगा, उसके दरवाजे पर सफलता संघ लेके आता है। और जो व्यक्ति ये सोचता है कि मेरा नाम, मेरा पद, मेरे मंच, मेरा माला, मेरी प्रतिष्ठा, मेरा मान, मेरा सम्मान, मेरा लाभ, मेरा हानि, मेरा यश, मेरा अपयश और मेरा यहाँ प्रशंसा और मेरी यहाँ निंदा, इन सब में अगर लगा रहेगा और इन सब के बारे में सोचता रहेगा, जीवन में संगी नहीं बन सकता और ना ही संघ में रिज़ल्ट आ सकते हैं। इसमें रिज़ल्ट तभी आएँगे, पहले भी तभी आए थे जब पचासों हज़ारों आदमियों ने अपने आप को इसमें घोल दिया। उनका नाम भी नहीं जानता कोई। कितने लोग थे बुद्ध के साथ में, पचास हज़ार बताते हैं, कहाँ नाम है, क्या दो चार नाम है, वो भी कुछ झूठे कुछ सच्चे। वो झूठे सच्चे इसलिए हैं क्योंकि उसमें जो ब्राह्मण लोग हैं उन्होंने जानबूझ के कह दिया कि ये भी ब्राह्मण था, ये भी ब्राह्मण था, ये भी ब्राह्मण था।
बुद्ध के संग में जितने भी आए, ये बुद्ध की पहली कंडीशन थी कि जो आएँगे वो सब समण हो जाएँगे, ब्राह्मण नहीं रह सकता। इसलिए कोई बुद्ध के अगर संघ में आया और आने के बाद भी वो ब्राह्मण है तो वो बुद्ध का शिष्य नहीं हुआ, वो भिक्खु नहीं हुआ, वो अरहत नहीं हुआ और वो समण नहीं बना, इसलिए वो हो नहीं सकता। तो बाद में ये नाम बदले हैं। जो सारिपुत्र को कहा है ब्राह्मण है, ब्राह्मण हो नहीं सकता, क्योंकि ब्राह्मण एक वर्ग में आता है, एक वर्ण में आता है, और बुद्ध के यहाँ सारे के सारे समण हैं। वो जो साधु बोला करते थे, समण को ही बोला करते थे। इसलिए अगर कोई ब्राह्मण है तो समण नहीं हुआ, साधु नहीं हुआ, और साधु नहीं हुआ तो भिक्खु नहीं हुआ, और भिक्खु नहीं हुआ तो बुद्ध से कुछ सीखा नहीं। बाद में वो उन्होंने अपने ब्राह्मण को आगे करने के लिए कि देखो बुद्ध को आगे काम करने वाले सारिपुत्र थे और मोगलायन थे, दोनों ब्राह्मण थे, ब्राह्मण नहीं थे। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है कि भिक्खु संघ के अंदर एक भी ब्राह्मण नहीं था, क्योंकि अगर ब्राह्मण होगा तो भिक्खु ही नहीं हो सकता, क्योंकि भिक्खु को तो सब चीज छोड़ के आनी पड़ती है। इसलिए इसको बिल्कुल क्लियर कर लें। और ये बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच है। आप इसको किसी भी, किसी भी आदमी के साथ शेयर कर सकते हैं और दावा कर सकते हैं कि जो ब्राह्मण है वो भिक्खु नहीं होता और जो भिक्खु है वो सिर्फ समण होता है। इसलिए कोई अगर पहले ब्राह्मण रहा हो और वो आएगा तो वो समण बन जाएगा। बुद्ध उसको समण बनाते थे, तब वो जाके सीखता था। ये सारी बातें इतनी बारीक और इतनी अच्छी बातें हैं, इसलिए समण संघ बहुत तेजी से दौड़ रहा है और बहुत तेजी से चल रहा है। जिसके मन में संशय है, जिसके मन में डाउट है, जिसको पद पोस्ट माला, जिसको ये जो शॉल पहनने की आदत है, जिसको टोपी पहनने की आदत है, जिसको माला पहनने की आदत है, जिसको ये जो भगवान बुद्ध का फोटो दे के फोटो खिंचवाने की आदत है, या, या डॉक्टर Ambedkar का फोटो दे के फोटो खिंचवाने की आदत है, ये सारे लोग जिस तरह के भी हैं, इनसे परिणाम नहीं आने वाले। इनको समण संघ में ये टिक भी नहीं पाएँगे, क्योंकि समण संघ में तो अपनी जिंदगी देनी है, मिलेगा यहाँ कुछ नहीं। जो मिलेगा संघ को मिलेगा, संघ से जो लौट के आएगा वो सबको मिलेगा। ये बात पूरी तरह से क्लियर है। इसलिए जो हमारा पांचवा गोल्डन नियम है, क्योंकि चार पहले हो गए, पांचवा ये है, मंच, माला, पद और प्रतिष्ठा समण संघ में कभी भी नहीं, ना पहले कभी थी और ना अब हैं और ना बाद में कभी होंगी। अच्छी तरह से सोच लें, अच्छी तरह से विचार लें, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं यहाँ सोचते हैं मंच माला पद प्रतिष्ठा यहाँ मिलेगी, नाम मिलेगा, हमारी ये वाह होगी, हमारा फोटो होगा, हमारा ऐसा होगा वैसा होगा। बाद में उनको कष्ट होता है, और उनको कष्ट क्या होता है, संघ को भी कष्ट होता है, क्योंकि जो लोग ऐसे आते हैं बाद में फिर वो जाते हैं छोड़ छोड़ कर, तो उससे क्या होता है कि वो अपनी कमी तो स्वीकार करते नहीं, वो ये तो कमी नहीं स्वीकार करते कि हमको मंच माला की आदत पड़ी हुई है, हमको पद प्रतिष्ठा की आदत पड़ी हुई है, हमें व्यक्तिवाद की आदत पड़ी हुई है। वो यहाँ कोई कमियां वमियां ढूंढते हैं, जाने से पहले आरोप प्रत्यारोप करते हैं। उससे क्या नुकसान होता है, जो हमारे सीधे से लोग होते हैं या, या जो नए नए आए होते हैं, वो थोड़े से बेचारे, अ, क्या बोलते हैं, मिसगाइड हो जाते हैं, उनकी समझ में नहीं आता कि यहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और कई बार यहाँ लोग लड़ भी जाते हैं तो उनको बड़ा अजीब सा लगता है।
उससे संघ का नुकसान होता है। तो कम से कम संघ का नुकसान ना करें और अपना नुकसान ना ना करें। पहले सोच लें, गोल्डन नियम देख लें, समझ लें, जान लें, और जब अच्छे लगे तो पूरे मन से काम करें, और अच्छे ना लगे तो तब तक का इंतजार करें जब तक ये अच्छे ना लगे। धन्यवाद। संघं नमामि। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि संघं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि Buddhaṃ शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।